बेटा यूजुअली एक ऐसा वर्ड होता है, यूजुअली एक एडवर्ब होता है, जैसे ऑलरेडी होता है, जैसे ऑफन होता है, जैसे ऑलवेज होता है, जैसे यूजुअली होता है। ये सभी वर्ड जो है ये यूजेस बिफोर मेन वर्ब, इनका प्रयोग सेंटेंस में मेन वर्ब से पहले करते हैं, कहीं और करेंगे तो सेंटेंस गलत हो जाएगा। क्या हो जाएगा? सेंटेंस गलत हो जाएगा। इस बात को बहुत ध्यानपूर्वक समझेंगे। Is that clear? चलिए देखिए कैसे। जैसे देखिए, she often, she often cooks food, she often cooks food, वह अक्सर भोजन पकाती है। I have already completed, I have already seen this movie, watched this movie, I have already watched this movie, मैं पहले से ही इस फिल्म को देख चुका हूं। तो अब जरा आप सभी लोग देखिए और बताइए कि I have already watched this movie, इस फिल्म को मैं पहले से ही देख चुका हूं। तो ऑलरेडी कहां यूज हुआ जरा बताइए मेरे दोस्त। Already is using before main verb, often is using before main verb, and here so same condition will be applied here. यहां वही सेंटेंस अप्लाई होगा। क्या मेरे बंधु? वी यूजुअली ड्राइव होम, ठीक है ना। और होम के पहले टू, अब्रॉड के पहले किसी भी प्रीपोजिशन का यूज, होम एंड अब्रॉड के पहले किसी भी प्रीपोजिशन का यूज नहीं करते हैं, किसी भी प्रीपोजिशन का यूज नहीं करते हैं। इज दैट क्लियर? कंफर्म है कि नहीं? तो ये है। अब आगे चलिए देखिएगा, if I will be in London I will contact to you, यदि मैं लंदन में रहूंगा तो मैं आपसे कांटेक्ट करूंगा। कितना सिंपल सा, बहुत पहले से पढ़ते चले आ रहे हैं कि इफ के जस्ट बाद never use future indefinite tense.
no use of, इनका प्रयोग करना सेंटेंस क्या होता है बच्चे? गलत होता है। किसका प्रयोग करना? इफ के जस्ट बाद अगर फ्यूचर इंडेफिनिट टेंस यूज करते हैं, मींस अगर विल यूज करते हैं, शैल यूज करते हैं, तो सेंटेंस रॉन्ग हो जाएगा। ये यही नहीं है, व्हेन भी है, वेदर भी है, अनलेस, अनटिल भी है, ये सभी वर्ड्स हैं। इज दैट क्लियर? तो ये इन सभी के लिए हम लोग इनका यूज करते हैं। क्लियर है कि नहीं? तो मेरे दोस्त इनके जस्ट बाद will and shall will never use, will और शैल का यूज नहीं करेंगे, नहीं तो सेंटेंस गलत हो जाएगा। सेंटेंस क्या हो जाएगा? गलत हो जाएगा। चलिए, तो इसमें गलती कहां पे हो गई? इफ आई विल, यही गलत है। If I am in London, यदि मैं लंदन में होऊँगा, यदि मैं लंदन में होऊँगा, आई विल कॉन्टैक्ट यू, और वो भी टू यू नहीं, कॉन्टैक्ट के साथ कोई प्रपोजिशन नहीं आता, नहीं तो सेंटेंस गलत हो जाता है। ठीक है बंधु, अगला देखिएगा। I go always to school by subway, मैं हमेशा स्कूल, वही गलती आ गई ना, थोड़ी देर पहले मैंने आपको बताया always, often, hardly, scarcely, barely, rarely, अगर ये सेंटेंस में यूज होते हैं तो इनका यूज हमेशा मेन वर्ब से पहले करते हैं। तो क्या हो जाएगा? I always go to school by subway, go to school by subway. Next, you like dance with me. तो बेटा इसमें क्या है ये समझिए, वो प्रश्न पूछ रहा है ना, बताने पूछने की बात कर रहा है कि क्या आप मेरे साथ डांस करना पसंद करेंगी, क्या आप मेरे साथ डांस करना पसंद करेंगी, है कि नहीं? तो बेटा क्या की अंग्रेजी कहाँ दे रहा है साहब। और वैसे भी किसी को किसी के सामने प्रस्ताव रखने के लिए हम किसका यूज करते हैं? वुड का। तो क्या हो गया? Would you like to dance with me, would you like to dance with me.
Next, I closed very quietly the door. अब जरा देखिए कितना, कितनी बड़ी गलती, कितनी बड़ी गलती बेटा। आई क्लोज्ड, बेटा पहले सब्जेक्ट आता है, फिर वर्ब आता है, फिर ऑब्जेक्ट आता है कि नहीं, उसके बाद शेष आता है। तो बेटा ये क्या हो गया, सबसे लास्ट में होना चाहिए ना, पहले सब्जेक्ट फिर वर्ब फिर शेष फिर ऑब्जेक्ट। ये कौन सा रूल होता है? एक सेंटेंस को बनाने में सबसे पहले क्या करते हैं, subject, main verb, object plus ETC, यही तो होता है ना जी। बोलो बे दोस्त। हाँ, तो बेटा ये बताइए इसमें सब्जेक्ट कौन है? I. I closed the door very quietly. Next, me and John live here, मैं और जॉन, जॉन यहां रहते हैं। अब जरा बताइए क्या एरर है, बता सकते हैं? बेटा जॉनी, अच्छा जॉनी है, जॉन नहीं जॉनी है। बेटा सेंटेंस में पहले थर्ड पर्सन और उसके बाद हम लोग फर्स्ट पर्सन यूज करते हैं। बोलो हाँ कि ना? तो ये बताइए जॉनी कौन पर्सन है, जरा बताइए। जॉनी आपका थर्ड पर्सन है, जॉनी एंड आई। जरा बताइए मी कौन पर्सन है? मी, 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 मी कभी सब्जेक्ट का कार्य नहीं करता है बेटा। अगर यहां मी कर देंगे even the sentence will be wrong, sentence गलत हो जाएगा। तो कहां पे गलती हो गई बेटा? Johnny and I live here, Johnny और मैं यहां रहते हैं। अगला देखिएगा इसमें, they cook the dinner themselves. बेटा मैंने आपको दे का जो रिफ्लेक्सिव बताया हूं वो हमेशा देमसेल्फ्स होता है, देमसेल्फ नहीं होता है, देमसेल्व्स होता है। क्या होता है? देमसेल्व्स होता है। तो they cooked the dinner themselves, वे स्वयं ही डिनर को बनाए। तो गलती कहां पे हो गई बेटे? गलती हो गई देमसेल्व्स नहीं होगा, देमसेल्फ नहीं होगा, देमसेल्व्स होगा। You can give me an information. कितनी बार पढ़ाए हैं आप सभी लोगों को क्या? इंफॉर्मेशन, सीनरी, jewellery, dictionary, stationery, इनमें ना तो कभी ए एंड एन यूज करते हैं और ना ही इनको कभी प्लूरल बनाते हैं। ये सिर्फ और सिर्फ सिंगुलर में यूज होंगे। किस में यूज होंगे? सिंगुलर में यूज होंगे, सिंगुलर में ही इनको बनाएंगे। बोलिए हाँ कि ना? जी हाँ। आइए मेरे दोस्त, इसी के साथ हम लोग आगे चलते हैं, आगे बात करते हैं। तो इसमें क्या गलती हो गई बच्चे? Can you give me some information सही है, एन इंफॉर्मेशन गलत है। इसी को ऐसे भी यूज कर सकते हैं, अ पीस ऑफ इंफॉर्मेशन कर सकते हैं। एन की जगह पे यदि आप अ पीस ऑफ इंफॉर्मेशन कर देंगे तो भी सेंटेंस करेक्ट हो जाएगा, तो भी सेंटेंस करेक्ट हो जाएगा, रॉन्ग नहीं होगा। Next, it is more hot now. बेटा ये बताइए हॉट का क्या बनाते हैं? हॉट का comparative hot, hotter, hottest, poor, poorer, poorest, poor, poorer, poorest, rich, richer, richest, rich, richer, richest, rich, richer, richest. Just tell me, is that clear? तो बेटा जिसका कंपैरेटिव डिग्री हम बनाते हैं ऑलरेडी, इनके पहले आप कभी भी मोर नहीं यूज कर सकते। मोर उन वर्ड्स के पहले करते हैं जिनका कंपैरेटिव डिग्री नहीं बनाई जाती है। क्या ब्यूटीफुल, ब्यूटीफुलर, ब्यूटीफुलेस्ट होता है क्या? ऑनेस्ट, ऑनेस्टर, ऑनेस्टेस्ट होता है क्या? इंटेलिजेंट, इंटेलिजेंटर, इंटेलिजेंटलेस्ट होता है क्या? नहीं। तो ब्यूटीफुल के, के साथ में क्या करेंगे? मोर ब्यूटीफुल। इंटेलिजेंट के साथ मोर इंटेलिजेंट। लेकिन अगर ग्रेट का ग्रेटर बनता है तो उसके लिए मोर ग्रेट नहीं कर सकते। Is that clear? बोलो हाँ कि ना। तो बेटा जब it is hotter now use कर रहे हैं तो उसमें मोर हॉट लगाने की आवश्यकता नहीं है। जैसे देखिए, she is more big than Radha.
बताइए कहां पे गलती है बच्चे? She is, she is more हटा दीजिए, बिगर करेंगे आपको यहां पे, bigger than Radha. Is that clear? बात क्लियर हुई कि नहीं दोस्त? ये क्यों गलत सही हो गया? क्योंकि बेटा बिग का कंपैरेटिव डिग्री बिगर बनाते हैं। क्या बनाते हैं? बिग का कंपैरेटिव डिग्री बिगर बनाते हैं। क्लियर है? चलिए बात समझ में आ रही है कि नहीं? इसी तरीके से बेटा हम कभी भी, जैसे एक और जान लीजिए, she is more beautiful, she is more beautiful than her mother, वह अपनी मां से ज्यादा सुंदर है। तो जरा आप सभी लोग बताइए इसमें क्या एरर है बंधु, क्या है? जरा वो सही, इसमें कोई एरर नहीं है। अगर एरर करेंगे तो सेंटेंस रॉन्ग हो जाएगा। Why here is no error? Because more आप देख पा रहे होंगे, मोर का प्रयोग उन वर्ड्स के पहले करते हैं जिनका कंपैरेटिव डिग्री नहीं बनाया जाता है। तो और वर्ड्स का, जैसे ब्यूटीफुल का ब्यूटीफुलर नहीं बनता, ब्यूटीफुल ही रहता है, तो मोर का प्रयोग करते हैं। लेकिन बेटा इसी सेम बेस पे हम सभी लोगों को ये याद रखना है, ये केयर करना है और समझना है। जैसे देखिए बच्चे, इसी में हम आपको पिछली क्लास में बताए थे परफेक्ट, एक्सीलेंट, परफेक्ट हो गया, एक्सीलेंट हो गया, यूनिक हो गया, ब्रिलियंट हो गया, आइडियल हो गया, इन सभी वर्ड्स के साथ में बेटा ना तो मोर लगाते हैं ना मोस्ट लगाते हैं, ये सिर्फ पॉजिटिव यूज होते हैं। तो बच्चे परफेक्ट आप देख ही रहे होंगे, तो ये परफेक्ट वगैरह, दिस इज मोर परफेक्ट कभी नहीं यूज हो सकता, this is the most perfect कभी नहीं यूज हो सकता, यूनिक भी होता है, द मोस्ट यूनिक कभी नहीं हो सकता, ओनली यूनिक होता है। क्लियर है? Next, I came, I came Australia to study English. अच्छा ये बताइए, I came, I came Australia to study English, ये बताइए कम केम कम के बाद अगर कोई प्रॉपर नाउन आता है उसमें टू का प्रयोग नहीं करते एज अ प्रीपोजिशन। जैसे I am coming I am coming to college, I am coming to college. देखिए I am coming to college, is that clear? तो बात समझ में आई कि नहीं? कमिंग के जस्ट बाद अगर ऑब्जेक्ट आता है तो उसको जोड़ने के लिए, क्योंकि के दिशा की तरफ बताता है, दिशा के लिए हमेशा टू का यूज करते हैं। जैसे I am going to, I am going school, ये रॉन्ग है। ऐसे अगर आप लिखते हैं तो रॉन्ग है। क्या होना पड़ेगा? Going to school, going to school. Clear है जी? एक एक बात क्लियर कर लीजिए, ठीक है जी। My husband, my husband engineer, अच्छा जी मेरे हस्बैंड इंजीनियर हैं तो क्या होगा? My husband is an engineer. बेटा एक बात याद रखिएगा, दुनिया की कोई भी पोस्ट हो, पोस्ट अगर सिंगल पोस्ट है तो उस सिंगल पोस्ट में हम लोग ए और एन हंड्रेड परसेंट लगाएँगे, नहीं लगाएँगे तो सेंटेंस रॉन्ग हो जाएगा। अब आप सोच रहे होंगे क्या सर इसलिए लगाते हैं बेटा क्योंकि वो हमेशा अकेला ही होता है और एक ही जॉब कर सकता है। जैसे हमने कहा सी इज अ डॉक्टर, बेटा अगर सी इज अ डॉक्टर की जगह हम ये यूज कर देते हैं सी इज डॉक्टर तो सेंटेंस रॉन्ग हो जाएगा। जो डॉक्टर होता है, इंजीनियर होता है, आईएएस, पीसीएस होता है, वो सभी के सभी पोस्ट होते हैं और पोस्ट के पहले हमेशा ए और एन का यूज करते ही करते हैं, नहीं करेंगे तो गलत हो जाएगा। जैसे I have car, ये गलत है बेटा, क्या होना चाहिए? I have a car, I have a car, मेरे पास एक कार है। कंफर्म, इज दैट क्लियर? एकदम सही है। यहां पे गलती है किसमें? हम्म, यहां पे गलती क्या है? ए नहीं लगा है। यहां पे गलती ए नहीं लगा है। उसी तरीके से my husband is an engineer होगा। दुनिया का कोई भी पोस्ट होगा, जैसे हम कहें आप एक डीएम हैं, यू आर अ डीएम, आप एक एसडीएम है, you are an SDM, clear है। आप एक विद्यार्थी हैं, यू आर अ स्टूडेंट। वह एक अधिकारी है, she is an officer, clear है। तो कहने का मतलब यह है बेटा, दुनिया की कोई भी पोस्ट अगर आपके सामने दिखाई दे तो उसमें आप ए और एन जरूर लगाएँगे। हमने आपको बताया है ए कब लगाएँगे, एन कब लगाएँगे। क्लियर है? चलिए बोलिए हाँ कि ना।
Next, she said me that, she said me that she liked you. बेटा जरा आप लोग बताइए, जब दैट लग जाता है, इधर आपका रिपोर्टिंग वर्ब है, इधर रिपोर्टेड स्पीच है। तो मैंने आप सभी लोगों को बहुत डीपली एक बात पढ़ाया है। I have taught everyone deeply the words that if you want to use it like an indirect speech, then you will have to change it into told. Means what you will have to use? Told. Without told, you can never make it maintain, otherwise it will be wrong. जैसे हमने कहा she told me, she told me that she liked you. So understand clearly, any doubt and any problem, no doubt should be taken. Come on, next word. You are very nice as your mother. चलिए देखिएगा दोस्त, तो क्या करेंगे? You are very nice, you are very nice क्या है? सही है, एज योर मदर। अच्छा जी बेटा, जितने अच्छे तुम हो उतनी ही तुम्हारी माँ भी। तो बेटा एज नहीं लगाएँगे, लाइक का यूज करेंगे। किसका यूज करेंगे? लाइक का यूज करेंगे। क्लियर है कि नहीं? क्लियर होने चाहिए, समझ रहे हैं कि नहीं? अगला देखिएगा बच्चे, आई वॉन्ट ईट नाउ। अच्छा जी, ये बताइए, I love play chess, is, is it possible? ऐसा लिखना संभव है क्या? नहीं। दो क्रियाएँ एक साथ कभी नहीं यूज हो सकती, कभी भी नहीं यूज हो सकती बिना किसी जीरंड या इंफिनिटिव के। कनेक्टिंग वर्ड्स होने चाहिए। क्या होने चाहिए दोस्त? कनेक्टिंग वर्ड्स यूज होने चाहिए। मुझे चेस खेलना पसंद है, मुझे चेस खेलना पसंद है। तो अब जरा आप सभी लोग बताइए, I want to eat now गलत है, I want, I want eat now गलत है, I want to eat now ये सही है।
कंफर्म है? अब देखिए जैसे my mother has 10 years. अच्छा जी, कभी भी बेटा, कभी भी ऐसे कंडीशन में क्या माय मदर नहीं, my brother, my brother has नहीं होगा, इज 10 इयर्स, और बेटा 10 इयर्स ओल्ड, ये वाला सही सुटेबल सेंटेंस है। जब तक 10 years old, 20 years old, 30 years old, 50 years old आप नहीं यूज करेंगे तब तक सेंटेंस करेक्ट नहीं होगा। क्लियर है? कभी भी I am 5 years old, you are 10 years old, he is 20 years old, how many childrens are have you, तुम्हारे पास कितने चिल्ड्रंस है? तो बेटा हमने आपको पढ़ाया दोपहर में, चाइल्ड का प्लूरल हमेशा चिल्ड्रन बनाते हैं। अगर उसमें चाइल्ड का प्लूरल चिल्ड्रंस बनाएंगे तो सेंटेंस गलत हो जाएगा। क्या हो जाएगा? गलत हो जाएगा। उसी तरीके से मेरे दोस्त, अगर मैं आप सभी लोगों से कहूं, जरा बताइएगा, सोच समझ के क्लियर करके बताइएगा बंधु, कि अगर हम सभी लोग ऐसे सेंटेंस यूज करें क्या? अब जरा बताइए, मैन का प्लूरल क्या बनाते हैं? मैन का प्लूरल मेन। और बताइए वुमेन का प्लूरल वीमेन। ये बताइए। उसी तरीके से आप लोग बताइएगा, जैसे मैंने आपसे कहा पर्सन का प्लूरल, पर्सन का पीपल, पर्सन का प्लूरल पीपल, बोलो हाँ कि ना? बोलो जी हाँ कि ना? जी हाँ। Is that clear? तो कहने का मतलब मेरे बंधु ये है कि ऐसे जो वर्ड्स आएंगे डियर, उनमें उनको हम लोग इस तरीके से प्लूरल बनाते हैं। अगर पर्सन का पर्सन था, एक खूब क्वेश्चन गलत करता है, पीपल का जो होता है लोग के सेंस में पीपल्स कर देता है, लोगों के सेंस में। I saw many peoples there, I saw many peoples there, मैंने वहां कई लोगों को देखा। देख लीजिए, तो मेनी पीपल्स जो आप लोग बोल रहे हैं ये गलत है। पीपल्स मतलब राष्ट्र होता है, जबकि यहां लोगों की बात हो रही है। किसकी बात हो रही है दोस्त? लोगों की बात हो रही है। तो यहां पे क्या यूज किया जाएगा बेटा? पीपल यूज किया जाएगा। क्या यूज किया जाएगा? पीपल। Is that clear? बोलो हाँ कि ना डियर? समझ में आ रहा है नहीं? तो how many children do you have, तुम्हारे पास कितने बच्चे हैं?
The life is hard, जीवन क्या है? हार्ड है, तो द लाइफ लगाने की क्या जरूरत है? इस वक्त लाइफ एक अनकाउंटेबल है तो लाइफ इज हार्ड होता है। जैसे कभी भी हम लोग द वाटर इज लाइफ नहीं होता है, क्या होना चाहिए? Water is life, water is life, water is life, जल ही जीवन है। गोल्ड अगर ऐसे बनाते हैं आप लोग, the gold is a precious metal, is a precious metal, wrong, कहां पे गलती है? गोल्ड नहीं होगा, द गोल्ड होगा। क्या होगा? द गोल्ड होगा। इज दैट क्लियर? तो यहां पे गलती हो गई, द नहीं लगाएंगे, द लगाएंगे तो सेंटेंस गलत हो जाएगा। उसी तरीके से बेटा कहां पे लाइफ के पहले द नहीं लगाएंगे। The life of, the life of the rich, अमीरों की जिंदगी, वहां पे द का यूज कर सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं। समझ में आ रही कि नहीं? चलिए आगे देख लीजिए बेटे, इसी तरीके से हम लोग बात करें, my mother wanted that I be doctor. अच्छा जी, अच्छा जी, अच्छा जी। देखिए मेरी माँ चाहती थी कि मैं क्या करूं, एक डॉक्टर बनूं। तो देखिए my mother wanted me to be a doctor, it is a suitable sentence, it is a wrong sentence, it is a suitable, it is a wrong sentence. Clear है? चलिए दोस्त अगला देखते हैं हम सभी लोग। नेक्स्ट, सी इज सक्सेस। ये बताइए सी इज सक्सेस, सक्सेस है, सक्सेस एक नाउन होता है बेटा, ये नाउन के रूप में नहीं बल्कि एडजेक्टिव के रूप में यूज होना चाहिए। सी इज केयर कभी नहीं होता, सी इज केयरफुल होता है। She is care, she is care, क्या करते हैं इसको? She is careful, she is care, she is careful. You are beauty, गलत है, नाउन नहीं। यू आर ब्यूटीफुल। हाँ, ही हैज सक्सेस जरूर कर सकते हैं, उसके पास सफलता है। ही हैज अ सक्सेस, उसके पास सफलता है, इसे आप जरूर कर सकते हैं। You can do it like, okay. तो बात समझ में आई, तो सी इज सक्सेसफुल करेक्ट है।
You can not buy all what you like, वो सारी चीजें आप नहीं खरीद सकते जिसे आप पसंद करते हैं। It applied on middle class family, middle class family में ये अप्लाई होता है। कंफर्म? कोई दिक्कत परेशानी? नो दिक्कत एंड नो परेशानी। समझ में आ रही नहीं बात? तो देखिएगा बेटा, जैसे हमने कहा you can not buy all that you like, you can not buy all that you like, ये सही है। ऑल what you like नहीं, दैट की बात हो रही है, क्योंकि ऑल के साथ what, why, when, where as a relative pronoun नहीं यूज करते, दैट का यूज करते हैं, जो का अर्थ देता है। वो सारी चीजें नहीं खरीदी जा सकती जो आपको पसंद है। Confirm? Next, is ready my passport, is ready my passport. अच्छा जी, ये बताइए सब्जेक्ट ऑब्जेक्ट फलाना ढिमका इधर उधर हुआ कि नहीं हुआ? तो is my passport ready, is my passport ready, क्या मेरा पासपोर्ट रेडी है, क्या मेरा पासपोर्ट रेडी है? ठीक है, तो ऐसे कंडीशन में हम लोग क्या यूज करेंगे बेटे? 22, we study during 4 hours. बेटा ड्यूरिंग का प्रयोग हमेशा फिक्स टाइम के लिए करते हैं, जैसे during <coughs> summer, during winter, during winter, during summer, during winter. Clear है कि नहीं? तो इसका प्रयोग करते हैं। कंफर्म? आगे देखिए, तो बच्चे जो टाइमिंग की बात करते हैं, अनिश्चित समय होता है उसके लिए फॉर का यूज करते हैं। यही निश्चित समय होता है, 1 बजे, 2 बजे, 4 बजे, सन होता 2024, 2025, 2030, तो वो निश्चित होता है, तो वहाँ सिंस कर देते हैं। तो बच्चे यहाँ पे ये सही है, ये गलत है, ड्यूरिंग फिक्स टाइम के लिए करते हैं। ड्यूरिंग दुर्गा पूजा क्या कर सकते हैं आप? During Durga Puja, during summer vacation, during examination, during holidays, during Diwalis, during Holi, Holi, है कि नहीं? तो ड्यूरिंग का यूज करते हैं। अगला, please explain to me how to improve my English. देखिए बेटा ये सही है, अगर हाउ आप लगाते हैं तो इसके बाद टू का यूज नहीं करते हैं तो सेंटेंस गलत हो जाता है। देखिए बेटा एक वर्ड होता है नो, एक होता है एक्सप्लेन, एक होता है लर्न। ये कुछ ऐसे वर्ड होते हैं अगर जिनके बाद वर्ब आएगी तो उनके बाद हाउ टू का प्रयोग जरूर करेंगे, अगर नहीं करेंगे तो सेंटेंस गलत हो जाएगा। जैसे I know to play chess, ये गलत है, क्या करना पड़ेगा? I know how to play chess, I know how to play chess. कहां पे गलती होगी, कहां पे गलती है बेटा? यहां डायरेक्ट वर्ब नहीं लगाएंगे, आपको हाउ टू के साथ में लगाएंगे तब जाके सेंटेंस करेक्ट होगा। तो please explain to me how to improve my English, कृपया मुझे एक्सप्लेन करके बताएं कि हमें अपनी अंग्रेजी में कैसे अपनी अंग्रेजी सुधारूं। वेयर इज पोस्ट ऑफिस, बेटा जब पर्टिकुलर किसी के बारे में पूछ रहे हैं तो हम लोग सिर्फ पोस्ट ऑफिस की बात नहीं कर रहे हैं, द पोस्ट ऑफिस होना चाहिए। क्यों होना चाहिए? इसलिए मेरे दोस्त, इसलिए मेरे भाई, क्योंकि जल्दी बताइएगा, इसलिए क्योंकि हमने आप सभी लोगों को बता दिया है कि जो पर्टिकुलर होता है, अगर मैंने कहा this is a pen, the pen is black, sentence correct होगा। जैसे मैंने कहा this is a pen, the pen is black, the pen is black, this is a pen, the pen is black. Clear है जी? एकदम कंफर्म है कि नहीं? अगला सेंटेंस देखिएगा, I promise I call you next week. बेटा जब इधर पहला प्रेजेंट में हो गया तो अगला फ्यूचर में होना चाहिए। तो I promise I will call you next week, मैं आपसे प्रॉमिस करता हूं मैं अगले, अगले सप्ताह कॉल करूंगा। अब आप इन्हीं सभी चीजों को ध्यान क्या देना है मेरे बच्चों, ये ध्यान देना है कि जो भी दो सेंटेंस होगा, एक प्रेजेंट में होगा, एक फ्यूचर में होगा, एक प्रेजेंट में होगा, एक फ्यूचर में होगा। अगला, my flight departs in 5 A M, my family, my flight departs. बेटा जो करेक्ट टाइम होता है उसके लिए इन का नहीं एट का यूज करते हैं। क्या यूज करते हैं? एट का यूज करते हैं, तो सही होगा। ठीक है जी।
I did not meet nobody. बेटा जब सेंटेंस निगेटिव होता है तो हमने आपको बताया है एनी वाले कॉन्सेप्ट को लगाएँगे, एनीबडी लगाएँगे, एनी वन लगाएँगे, एनीथिंग लगाएँगे। क्या लगाएँगे? एनीथिंग लगाएँगे। क्लियर है कि नहीं? बात समझ में आ रही है कि नहीं? और अगर स्वयं सेंटेंस निगेटिव हो गया यार, ये भी निगेटिव, ये भी निगेटिव, दो दो निगेटिव कैसे? जब निगेटिव डिड नॉट आया है तो उसमें एनीबडी का यूज कर दिए ना, नोबडी क्यों यूज कर रहे हैं? क्योंकि आपका एनीबडी, एनीवन, एनीथिंग जो होता है वह कैसा होता है? सेमी निगेटिव होता है। मतलब एनीवन, एनीबडी वो सिर्फ निगेटिव में ही यूज होता है। क्लियर है? There is seven girls in the class. अब जरा इसी चीज को आप समझिए, हमने आपको क्या बताया है बेटा, खूब डीपली पढ़ाया है। देयर आपका सिंगुलर भी होता है, देयर आपका सिंगुलर भी होता है, देयर आपका प्लूरल। मतलब हम ये नहीं कहते सिंगुलर और प्लूरल, देयर सिंगुलर वर्ब भी एक्सेप्ट करता है, देयर प्लूरल वर्ब भी एक्सेप्ट करता है। देयर के बाद आने वाला अगर नाउन सिंगुलर होगा तो वर्ब भी सिंगुलर होगी। जैसे there is a, there is a pen, तो यहाँ पे सही है, देयर इज अ पेन सही है। लेकिन अगर मैंने कहा there are many pens, there are many pens, तो आप बताइए देयर, आप कभी कभार विद्यार्थी सोच लेता है, स्टूडेंट सोच लेता है कि सर देयर के साथ इज करें कि देयर के साथ आर करें, ये जरा बताइए आप सभी लोग, मैं देयर के साथ इज करूँ कि देयर के साथ आर करूँ? तो स्टूडेंट घूमता रहता है कि सर देयर के साथ इज एंड देयर के साथ आर, मतलब नहीं समझ में आया। मतलब ये है बेटा कि देयर जो होता है ये सिंगुलर और प्लूरल दोनों वर्ब लेता है, आगे आने वाला नाउन बताएगा कि सिंगुलर वर्ब आनी चाहिए कि प्लूरल वर्ब आनी चाहिए। क्लियर है दोस्त? चलिए देखते हैं कैसे। जैसे मैंने आपसे कहा there is a seven girls, जब सात लड़कियाँ हैं तो कब से हम लोग इज लगाने लगे साहब? आर लगाएँगे कि इज? आर लगाना पड़ेगा। Confirm. Do you like a glass of wine? No. बेटा जब आप किसी को ऑफर करते हैं तो डू नहीं वुड लगाते हैं। हमने आपको थोड़ी देर पहले बताया, would you like to dance with me, would you have a cup of coffee, would you have a cup of tea, would you like to dance with me, would you like a glass of wine. ये सही है, ये गलत है।
You should not to smoke, आपको बेटा शुड नॉट के बाद कभी can not, could not, should not, has not, have not, had not, इनके बाद कभी भी टू का यूज नहीं करते हैं। जो has not, have not, can not, could not, may not, might not, must not जो आता है, इनके बाद कभी भी टू का यूज नहीं करेंगे, नहीं तो सेंटेंस गलत हो जाएगा। यू शुड नॉट स्मोक, तुम्हें धूम्रपान नहीं करना चाहिए, तुम्हें धूम्रपान नहीं करना चाहिए। The house isn't enough big, बेटा ये बताइए इनफ बिग होता है कि बिग इनफ होता है, जल्दी बताइए। बेटा यही तो मैटर है, यही एक ऐसा सेंटेंस है जो दोनों के दोनों एडजेक्टिव हैं और ये, ये भी इसी के लिए आया है, ये भी इसी के लिए आया है। इनफ क्या है बताइए, इनफ क्या है जरा बता दीजिए। तो इनफ है आपका हाउस, इसके बिग के बारे में बात कर रहा है तो बेटा कभी भी the house isn't enough big गलत है, बिग इनफ होगा, बिग इनफ होगा। यही एक कॉन्सेप्ट सबसे डिफरेंट, अदरवाइज इनफ के बाद एडजेक्टिव का यूज करते हैं। द पुलिस इज कमिंग, आने की बात हो रही तो बेटा इस नहीं आर का प्रयोग करेंगे। हम सभी लोग जानते हैं किसके बारे में, हम लोग जानते हैं कंडीशनल उसके बारे में, कलेक्टिव नाउन के बारे में। यू स्पीक इंग्लिश गुड, बेटा हमने आपको कल भी बताया था, आज भी जान लीजिए बेटा, गुड जो होता है ये होता है एडजेक्टिव, और यहाँ पे स्पीक बोला जा रहा है वेल, स्पीक एक वर्ब है, वर्ब हमेशा एडवर्ब को क्वालिफाई करता है, तो एडवर्ब कौन है, वेल होता है, गुड नहीं होता है। कौन होता है, वेल होता है, गुड नहीं होता है। Next, she doesn't listen me, बेटा ये गलत है, ये गलत है, ये सही है। मैंने आपको पढ़ाया है, रिप्लाई हो गया, राइट हो गया, क्या हो गया, रिप्लाई हो गया, राइट हो गया, लिसन हो गया, वही आ गया क्या भाई साहब फिर से, क्या हो गया, रिप्लाई हो गया, लिसन हो गया, आस्क हो गया, इनके बाद अगर ऑब्जेक्ट आएगा तो टू का प्रयोग जरूर करेंगे। Reply to him, reply to her, write to your parents, listen to me, please listen to me, हम लोग बोलते हैं कि नहीं, please listen to me carefully, है कि नहीं, तो दैट इज द वर्ड बेटा।
अगला बताइए जरा आप सभी लोग सोच समझ के क्या आ रहा है। My boyfriend has got a new work, my boyfriend has got a new work. तो बेटा जरा आप सभी लोग बताइए इसमें क्या गलती है। बेटा जब हम कार्य करने की बात कर, नौकरी की बात करते हैं तो नौकरी के लिए कभी भी हम लोग वर्क नहीं जॉब लगाते हैं। क्या लगाते हैं? जॉब लगाते हैं। क्लियर है? I am leaving my service नहीं होगा बेटा, I am leaving my job होगा। मैं अपनी नौकरी छोड़ रहा हूं तो I am leaving my service गलत है। I am leaving my service wrong है, गलत है। तो देखिए I have been here since three months. बेटा मैंने आपको क्या बताया, three months three days, two months two days, two years four years, two seconds four seconds, ये सभी अनिश्चित होता है और अनिश्चित टाइम के लिए हम लोग क्या लगाते हैं? फॉर लगाते हैं, सिंस नहीं। यही द लास्ट थ्री मंथ्स आया होता तब सिंस सही हो जाता, नेक्स्ट लास्ट जुड़ जाता है तो वह निश्चित हो जाता है। चलिए, when I will arrive I will call you, जब मैं आऊंगा तो मैं आपको बुलाऊंगा। बोलो हाँ कि ना? तो अब सर आप सभी लोग बताइए व्हेन आई विल अराइव, बेटा बताइए क्या दो वाक्य दोनों फ्यूचर में नहीं है? है, मैंने आपको बताया है जब दो वाक्य दोनों फ्यूचर में होंगे तो गलत होंगे, जिसके साथ कंजंक्शन होगा उसे प्रेजेंट में बना देंगे। यहां से विल हटा दीजिए, दूसरा विल रहने दीजिए, जिसके साथ कंजंक्शन होता है उसी के साथ ऐसा फॉलो कराते हैं। I live in United State States, बेटा वैसे तो हम प्रॉपर नाउन्स के पहले द नहीं लगाते, आई लिव इन इंडिया होता है, द इंडिया नहीं। आई लिव इन दिल्ली होता है, द दिल्ली नहीं। I am from Prayagraj होता है, I am from Prayagraj, I am from the Prayagraj नहीं होता है। किसी भी प्रॉपर नाउन के पहले, प्रॉपर प्लेस के नाम के पहले, प्रॉपर पर्सन नेम के पहले, प्रॉपर थिंग्स नाम के पहले, कोई सोनी टीवी है, सोनी कैमरा है, तो हम लोग उसके लिए सोनी के लिए द नहीं लगाएंगे, कभी नहीं, नेवर। कभी राजेंद्र के लिए कभी भी द नहीं लगाएंगे, एस्टा के लिए कभी द नहीं लगाएंगे, दिल्ली, प्रयागराज, इंडिया के लिए द नहीं लगाएंगे। लेकिन बेटा कुछ स्पेशल प्रॉपर प्लेस है जिनके पहले द लगाते हैं।
United States, United Kingdom, UAE, Netherland, Mexico, Andaman Nicobar Island, Punjab, इन कुछ ऐसे प्रॉपर नाउन होते हैं जिनके पहले हम लोग द का यूज करते हैं। क्लियर है? तो ये the I live in the United States, United States के पहले द लगाएँगे। Where can find a bank, अरे बेटा क्वेश्चन वर्ड है तो पहले हेल्पिंग वर्ब आता है फिर सब्जेक्ट आता है, तो वेयर आई कैन नहीं, where can I find. Next, she can to drive, मैंने आपको पढ़ा दिया है बेटा, मैंने आपको पढ़ा दिया है modal verb can, could, should, would, may, might, must, ये जो वर्ड्स होते हैं इनके साथ में कभी भी हम लोग टू का यूज नहीं करते हैं, तो टू नहीं लगाएँगे। She can drive. I look forward to meet, बेटा कुछ ऐसे वर्ड होते हैं look forward to, addict to, averse to, habituated to, used to, इनके बाद टू आता तो है लेकिन जीरंड फॉर्म आती है। कौन फॉर्म आती है? जीरंड फॉर्म आती है, आ, मतलब आई एन जी वर्ब की फॉर्म आती है। क्लियर है दोस्त? अगला, I enjoyed from the movie, बेटा आई एंजॉयड द मूवी होगा क्योंकि एंजॉयड के साथ किसी भी प्रीपोजिशन का यूज नहीं करते हैं, अगर करेंगे तो सेंटेंस क्या हो जाएगा? गलत हो जाएगा। क्या हो जाएगा मेरे बंधु? गलत हो जाएगा। ऐसे ऐसे वर्ड्स हैं, देख लीजिए आप लोग खुद ही। Confirm, any doubt and any problem? No doubt should be taken, कोई भी डाउट नहीं होना चाहिए बेटा। अभी भी ग्रामर नहीं हो पाएगा तब तो हो गया। पूरी वीडियोस देख लीजिएगा, बहुत समय है एग्जाम में, एक बार देख लीजिएगा, आप 99% क्वेश्चन अच्छा 100% सही करके आएँगे। ठीक है जी। Although it was raining but, बेटा ऑल दो के साथ हमेशा हम लोग येट लगाते हैं। क्या लगाते हैं? येट, बट नहीं लगाते हैं। जैसे नो सूनर के साथ हमेशा हम देन लगाते हैं, हार्डली स्कार्सली के साथ हमेशा हम लोग वेन लगाते हैं। क्या लगाते हैं? वेन लगाते हैं, बट नहीं लगाएँगे दोस्त। ठीक है जी, क्या नहीं लगाएँगे? बट नहीं लगाएँगे। Although it was raining we had picnic.
Next, every student like the teacher. अरे बेटा एवरी स्टूडेंट, एवरी स्टूडेंट्स के साथ में क्या लाइक्स करेंगे, ये स्टूडेंट्स नहीं होगा, स्टूडेंट होगा। Every, each, either, neither, none, इनके बाद हमेशा नाउन वर्ब दोनों सिंगुलर आती है। तो every student likes the teacher, हर विद्यार्थी अध्यापक को पसंद करता है। I must to call him immediately. बेटा मैंने आपको डीपली पढ़ा रखा है, must, can, could, should, would, may, might, must, जितने भी मॉडल वर्ब्स होते हैं, will, shall, do, does, did, इनके बाद बेटा नॉट आ जाए या डायरेक्ट कभी भी टू का यूज नहीं करते हैं, अगर करेंगे तो सेंटेंस गलत हो जाएगा। आई मस्ट टू गलत हो गया, I must call him immediately, must to, can to, might to, ये सभी सेंटेंस गलत होता है। ये सभी सेंटेंस क्या होता है, गलत होता है। क्लियर है कि नहीं? क्लियर होने चाहिए। She was boring in the class. देखा बेटा, देखिए बच्चे, क्या समझना है कि जब she was boring होगा कि वह कक्षा में बोर हो गया था, कार्य बीता हुआ है, तो बेटा she was bored, वह कक्षा में बोर हो गई थी, तो पास्ट है तो उसके साथ हम पैसिव वॉइस वर्ब की थर्ड फॉर्म लगाते हैं। She was married to, she was married to, ये भी एक अंतर है। She was married to, बेटा अब आपको समझना है, जब कोई फीमेल किसी मेल से शादी करेगी तो टू का यूज करते हैं। अगर यहां ही होता तो विद सही होता, इधर सी है तो ही से शादी करेगी, अरे बोलो हाँ कि ना, तो उसके लिए क्या लगाएंगे, टू का प्रयोग करेंगे। कंफर्म है कि नहीं? कंफर्म होने चाहिए बेटा। अगला, the women which work here is from Japan. लीजिए एक वह औरत, तो वुमेन बेटा ये बताइए, वुमेन जो औरत है वो पर्सन है बेटा, और एक बात याद रखिएगा, पर्सन के लिए कभी भी विच नहीं आता है, हु आता है। कौन आता है? हु आता है। क्लियर हुआ कि नहीं? तो the women who works here is from Japan, from Japan. Is that clear? बोलो हाँ कि ना। क्लियर हुई कि नहीं बात? एकदम क्लियर होनी चाहिए।
जैसे देखिएगा, I have visited Niagara Falls last weekend, last weekend. अब जरा आप लोग बताइएगा बेटा, जब कोई भी लास्ट लगता है, लास्ट, एगो, यस्टरडे, प्रीवियस, अगर सेंटेंस में इनका यूज हुआ है तो हमेशा हमेशा के लिए जान लीजिए उनके साथ हमेशा एक ही टेंस आएगा, वो है पास्ट इंडेफिनिट टेंस। क्लियर है कि नहीं? पास्ट इंडेफिनिट टेंस। तो I visited Niagara Falls last weekend, ये गलत है। आज का लास्ट, अच्छा इन सभी को देख लीजिए जरा, देखिए 51, 52, 53, 54। देखिए, many peoples are attended the funeral of the great man, उस महान व्यक्ति के शोक सभा में बहुत से लोग इकट्ठा हुए। तो बेटे जरा बता दीजिए आप सभी लोग, पीपल्स, अभी थोड़ी देर पहले मैंने आपको पढ़ाया था और बताया था कि पीपल्स नहीं होता है बेटा, पीपल होता है, पीपल्स राष्ट्र होता है, पीपल लोग होता है। तो यहां पे क्या करेंगे आप लोग बताइए, पीपल्स नहीं पीपल करेंगे। The shepherd took the cattles, बेटा कैटल्स नहीं होगा, कैटल होगा। क्या होगा? कैटल होगा, और कैटल मतलब होता है पशु। Sita could not understand what the teacher was saying, Sita नहीं समझ सकी जो उसके टीचर्स कह रहे थे। ये बताइए बेटा, can not, could not, should not के बाद क्रिया की फर्स्ट फॉर्म आती है, क्या उसमें कभी एस या ई एस लगाते हैं क्या? कतई नहीं लगाते, नहीं लगाते, नहीं लगाते, नहीं लगाते, कतई नहीं लगा सकते। तो गलती कहां पे हो गई बेटा? अंडरस्टैंड्स नहीं होगा, अंडरस्टैंड होगा। Do you know the importance for clean water? बेटा do you know the importance नहीं होगा, इंपॉर्टेंट, इंपॉर्टेंट और, और अच्छा इंपॉर्टेंस ऑफ क्लीन वाटर कर दीजिए, ठीक है, इंपॉर्टेंस ही रहने दीजिए, इंपॉर्टेंस फॉर नहीं होता, ऑफ होता है। Clear? Laugh is the best medicine, laugh नहीं होगा बेटा, लाफिंग होता है।
क्या होता है? लाफिंग होता है। मैंने आपको बताया है जेरंड, जेरंड का प्रयोग हमेशा आईएनजी रूप में सब्जेक्ट में भी यूज हो सकता है, ऑब्जेक्ट में भी यूज हो सकता है। बोलो हाँ कि ना, बोलो मेरे दोस्त हाँ कि ना। तो मेरे दोस्त ये रहे आज के टॉप वर्ड्स। कल से हम लोग एरर करना शुरू करेंगे, ठीक है ना, स्पॉटिंग एरर। आज के लिए बस इतना ही। जय हिंद, जय Bharat, thank you so much.